राधी राधी दोस्तों गुड मॉर्निंग सुप्रभाद तो हो गई है सुभा की शुरुवात बच्चों का टिफिन बनाने के साथ और आज मैं बच्चों को लंच भी देने वाली हो भिंडी की सबजी और भिंडी की सबजी बच्चों को बहुत जादा पसंद है और वो हर दो तिन बाद मुझसे डिमांड करते कि ममी भिंडी की सबजी बना के दो तो भिंडी की सबजी ब कि क्या चेंजिस थोड़े पर जो होते हैं तो आज का व्लॉग भी बहुत जादा इंट्रस्टिंग होने वाला है फ्रेंड्स तो बने रहेगा व्लॉग में मेरे साथ तो फटा फट से सबजी चढ़ाने के बाद मैंने कर ली है पूजा और मेरा जो नियम से मौणिंग में काम होता है और सबसे पहले पूजा करने का ही होता है उसके बादी मैं बांकी रूटीन के वर्ग जो है वो अपने स्टार्ट करती हूं और अब मैं बना रहे हूं रोटी और फटा फट से भोग निकाल देती हूं लड्डू के लिए और फिर मिशा का टीफन तियार कर दूँगी क्योंकि उसके स्कूल के जाने का जो टाइम होता है वो है साड़ी छे बजे का बाई तो मिशा तो चलीगी स्कूल और आप मैं रेडी कर रहे हूं रक्षित के लिए टिफिन और रक्षित का टिफिन भी मैं इसी समय रेडी कर देती हूं क्योंकि फिर मिरको रक्षित को तियार करने में काफी असानी हो जाती है बीच में मुझे उसके लिए दुबारा से लंच पनाने के लिए नहीं आना पड़ता तो दोनों का यह रंच में रेडी कर ले तो वैसे रक्षित के स्कूल का टाइम जो हो आठ बज़े बट अभी मैंने उसका लंच बना कर रख दिया है और सभी मदर्स यही चाहती है कि उनके बच्चे टाइम से तियार होकर लंच लेकर स्क नाशता करूंगे मतलब हम लोगों के लिए जो नाशता है वो मैं बाद में प्रिप्रेब करूंगी रक्षी रक्षी राजी इतरो बिटा बाबू उठो उठो ठोटो ठोटो चूल झाना है उठो इतरो टो एड़ो चलो देखो दीदी गई स्कूल गई उठो हम रादे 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 उठो चलो स्कूल जलोगे हाना हाँ चलो वेरी गुड़ बाई ये उठ जाता है चल्दी देखो कितना अच्छा मौसम हो राज ठंडड़ेंडी हवा चल रही है पानी गरम कर दिया आपके लिए ठीक और फ्रेंड्स देखे बहुत ही अच्छा मौसम हो रहा है ठंड़ेंडी हवा चल रही है और हलके हलकी धूपी आ गई है लेकिन मौसम बहुत कुबसूरत हो गया आज हावा में बहुत अच्छी ठंड़क है लगया आपका बैग तो रक्षित ने अपना बैग लगा लिया है और चलो आपना हालो रक्षित अब नहाएगा स्कूल जाने के लिए देखे रूम की क्या हालत हो रही है तो अब मैं इसको थोड़ा सा ठीक कर देती हूं क्योंकि बच्चे जब स्कूल जाते तो उसके के चले जाते हैं और मिस्टर शेफ करे में मौनिंग वॉक की लिए जितनी देर रक्षित नहा लेता है अतनी देर में यहाँ बैट वगेरा क्लीन कर लेती हूं और सूबा मैंने जाडु पुचा कर दिया हैर में बस यहाँ पर थोड़ा सा बैट जो है वो गंदा हो रहा था तो मैंने इसको क्लीन कर दिया है मिशा की स्कूल जाने और रक्षित की स्कूल जाने की बीच में होता है मेरे पास एक घंटे का टाइम जिसमें कि मैं कहीं सारे काम अपने और भी कर लेती हूं जैसे कि मैंने अभी preparation कर ली अपनी morning drink की और मैं हमेशा इस time अपनी morning drink की preparation कर लेती हूँ और 7 बजे तक अपनी morning drink जो है वो ले लेती हूँ और Mr. Chef जो है वो गए है morning walk के लिए जब वो आएंगे तो हम साथ में ही morning drink अपनी लेती है अब मैं प्रिपेर कर रहे हूँ रक्षित के लिए mango shake क्योंकि mango आजकल सीजन में है और हमें seasonal fruit तो खाने ही चाहिए साथ में बच्चों को तो हमें fruits जरूरी देने चाहिए हो सके तो दिन में कम से कम दो seasonal fruits हमें जरूर खाने चाहिए और जो हमारी health के लिए बहुत ही ज़्यादा फाइदेमंद रहते हैं अगर आप भी अपना weight lose करना चाहते हैं तो आपको सुभा इस तरीके की कोई ना कोई morning drink जरूर पीने चाहिए मैं भी इस morning drink को अभी एक महिने से ट्राइ कर रही हूँ और मुझे इसका काफी अच्छा result जो है वो देखने को मिल रहा है इसे बनाती हूँ मैं ginger water से, lemon और honey से और ये पीने में बहुती ज़्यादा टेस्टी भी होती है रक्षित ने नहा लिया है चलो mango shake पीलो अधर देखो येस अच्छा है टेस्टी है ओके बादाम के फाइदे कौन नहीं जानता बरात को ही मैंने कुछ बादाम भिगा कर रख दिये थे और डेली ही मैं इस तरीके से कुछ बादाम भिगा देती हूँ और सुबा हम लोग इने खा लेते हैं वैसे बादाम को छिलके के साथ ही खाना चाहिए बट कुछ बड़ी एज के जो लोग होते हैं उनको छिलके के साथ नहीं खाना चाहिए क्योंकि छिलकर डाइजस्क नहीं होता जल्दी से पर बच्चों को हमें छिलके के साथ ही इन बादाम को देना चाहिए चील कर नहीं देना चाहिए, मैंने मिस्टर शैफ और अपनी लिए तो कुछ बदाम चील लिए हैं, लेकिन रक्षित को मैं ऐसी ही चिलके के साथ दूँगी लो बदाम ले लो, ये वाले ले लो चिलके वाले, हाथ चिलके वाले उठालो जल्दी से खालो, फिर आपको रेडी करती हूँ, ठीक है? आँ, गुट मीशा तो खुद ही त्यार हो जाती है, बस मुझे उसके बाल बनाने होते हैं, लेकिन रक्षित को मुझे पूरा ही त्यार करना पड़ता है उसको पूरा ड्रेसर पिनाना पड़ता है, और वो खुद से अभी यह सब नहीं कर पाता, तो दीरे-दीरे में उसे सिखा रही हूँ, और वो दीरे-दीरे करने भी लगा है बाई रक्षित, तो रक्षित के ओट उंकल आ गए है, और लेडू को भी बाई करता है, खुश रहे बाबो, खुश रहे, खुब अच्छे से पड़ाई करना की कह? बाई राजजी, अच्छे से पड़ाई करना ठीक है, तो रक्षित के जाने के बाद फिर मैं बनाती हूँ, अपने और मिस्टर शेफ के लिए ब्रेक्वास्ट, और फिर उसके बाद हो जाते हैं कि इजन में कुछ ऐसे बर्तन, जिनको मैं लिस्टाती हूँ, और आज दिन म आई ती दिन में राजमा चावल खाने की, तो आज राजमा भिगा देती हूँ, बस इसी तरीके से मेरा जो है मॉर्निंग का रूटीन जो हो रहता है, और आई थिंक सभी जो हाउस वाइफ हैं, उनका कुछ इसी तरीके का सुबा बिजी बिजी स्टूल रहता होगा, बच् चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजेगा, तो चलिए आपसे मिलूंगे अपने नेक्स्ट व्लॉग में, जिसमें मैं आपको दिखाने वाली हूँ, अपना संडे मॉर्निंग रूटीन, संडे को क्या करती हूँ, संडे को कितना काम, कितना आराम रहता है, ये सब नेक्स्ट व्लॉग में देखने को मिलेगा, तो साथ में जरूर जुड़े रहेगा चैनल की, और मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तिल देन, बाबाई, राधे राधे,